नमस्ते दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया दे रही है दस हज़ार रुपये जमा करने पर सत्रह लाख रुपए। आप भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के इस न्यू प्लान में डिपॉजिट करके सत्रह लाख रुपए का फायदा ले सकते हैं। इस स्कीम की सबसे अच्छी बात यह है कि maturity होने पर रुपया सीधे सीधे आपके अकाउंट में मिल जाता है। साथ में दोस्तों हम यह भी जानेंगे, यदि आपके पास दस हज़ार रुपये नहीं है तो sbi के इस न्यू प्लान में आप यदि एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार और पाँच हज़ार रुपये जमा करेंगे तो कितना रुपया आपको मिलेगा। sbi के इस न्यू प्लान में कौन-कौन इन्वेस्ट कर सकता है, कितने रुपए से आप शुरू कर सकते हैं, नॉमिनी की facility से लेकर अकाउंट की ट्रांसफर की facility तक। तो दोस्तों sbi की इस न्यू प्लान की पूरी जानकारी आज की video में आपको मिलने वाली है, तो video को एंड तक देखकर आप भी इसका फायदा जरूर लें। सबसे पहले दोस्तों जानते हैं SBI RD new plan new interest rate के बारे में। अभी जनरल और सीनियर सिटीजन्स को कितना इंटरेस्ट मिल रहा है। यदि आप एक साल की आरडी करते हैं तो जनरल को 6.8% और सीनियर सिटीजन्स को 7.3% का इंटरेस्ट मिल रहा है। एक साल की आरडी में यदि आप एक हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करेंगे तो जनरल को बारह हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये और सीनियर सिटीजन्स को बारह हज़ार चार सौ बिरासी रुपये की राशि एक साल के बाद मिलेगी। यदि आप दो साल की आरडी करते हैं और दो हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करते हैं तो जनरल को सात परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, जबकि सीनियर सिटीजन्स को साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। दो हज़ार रुपये प्रति माह जमा करने पर दो साल के बाद जनरल को पच्चीस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये और सीनियर सिटीजन्स को पच्चीस हज़ार नौ सौ पचपन रुपये की maturity मिलेगी। यदि आप तीन साल की आरडी करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो जनरल को साढ़े छः परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है और तीन हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करने पर तीन साल के बाद जनरल को एक लाख उन्नीस हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये, जबकि सीनियर सिटीजन्स को एक लाख बीस हज़ार चार सौ ग्यारह रुपये की maturity मिलती है। यदि आप पाँच साल की आरडी करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो जनरल को साढ़े छः परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को सात परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। पाँच हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करने पर पाँच साल के बाद जनरल को तीन लाख चौवन हज़ार नौ सौ चौवन रुपये और सीनियर सिटीजन्स को तीन लाख उनसठ हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये की राशि मिलेगी।
यदि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में 10 साल के लिए आरडी करते हैं तो जनरल को साढ़े छः परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है।
दोस्तों यदि आप भी आरडी में डिपॉजिट करना चाहते हैं, कहाँ करना चाहते हैं, पोस्ट ऑफिस में या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। यदि आप दस हज़ार रुपये प्रति महीने जमा करते हैं दस साल की आरडी में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो जनरल को सोलह लाख उनासी हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये और सीनियर सिटीजन्स को सत्रह लाख सैंतीस हज़ार सत्रह रुपये की राशि मिलेगी। चलिए अब दोस्तों जानते हैं इस स्कीम को आप कैसे खोलेंगे और इसके पूरे फीचर्स के बारे में जानते हैं। दोस्तों SBI RD में एक फिक्स्ड अमाउंट हर महीने जमा करना होता है और समय पूरा होने के बाद maturity आपके सीधे सीधे अकाउंट में जमा हो जाता है। आप चाहे एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, आप जितना चाहें जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हुई डिपॉजिट लिमिट की। कम से कम आप सौ रुपये और अधिक से अधिक आप अनलिमिटेड रुपये इस स्कीम में जमा कर सकते हैं। आप जानते हैं इस स्कीम को कौन-कौन खोल सकता है।
आप अपने फैमिली में बच्चे, बूढ़े सभी के नाम से इस स्कीम को ओपन कर सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। यानी एज की कोई भी लिमिट नहीं है SBI RD new plan में। State Bank of India RD new plan में कम से कम आप एक साल के लिए आपको आरडी करना होता है और अधिक से अधिक आप 10 सालों तक इस स्कीम को चला सकते हैं।
sbi rd की न्यू फीचर्स के बारे में जानें तो दोस्तों यदि आपने sbi में पाँच साल की rd ली है और किसी कारणवश किसी महीने आप पैसा नहीं दे सकें तो दोस्तों अगले महीने आपको पेनल्टी के साथ रुपया जमा करना होता है। sbi rd plan में लोन की भी facility अवेलेबल होती है। यदि आपको बीच में पैसों की जरूरत पड़ गई तो आप अपने जमा राशि से 90% लोन के रूप में आप ले सकते हैं। यदि आप बीच में ही अपने पूरे पैसों को निकालना चाहते हैं तो दोस्तों प्री maturity क्लोजर से आप पूरे पैसों को निकाल सकते हैं, लेकिन इसमें आपको कुछ पैसा कट के मिलता है। इनकम टैक्स बेनिफिट्स की बात करें तो दोस्तों जनरल के लिए चालीस हज़ार रुपये और सीनियर सिटीजन्स को पचास हज़ार रुपये की लिमिट रखी गई है। इससे अधिक इंटरेस्ट होने पर आपको टीडीएस देना होता है। टीडीएस नहीं कटे इसके लिए 15G या 15H फॉर्म को भरकर हर फाइनेंशियल ईयर में आपको sbi के ब्रांच में जमा जरूर करें।
अकाउंट ओपन करने के लिए डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है आधार कार्ड, पैन कार्ड और फोटो। दोस्तों इन सभी डॉक्यूमेंट्स को लेकर आप sbi के नए प्लान में इन्वेस्ट शुरू कर सकते हैं।
sbi के rd plan में आपको नॉमिनी की facility भी अवेलेबल है। आप चाहें तो एक से अधिक नॉमिनी भी दे सकते हैं। जरूरत पड़ने पर आप sbi के एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में आप अपने अकाउंट को ट्रांसफर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी State Bank of India RD new plan. यदि आपको आज की video अच्छी लगी तो लाइक और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.